राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण इस पर छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको मोक्षदा एकादशी का महात्म्य और एक पौराणिक कथा भी सुनाऊंगी। आइए अब हम मोक्षदा एकादशी का महात्म्य सुनते हैं। जो मनुष्य मोक्षदा एकादशी के दिन भूमि, गाय, तिल, उपनाह, वस्त्र, छत्र, जूता, छतरी, कंबल, गद्दा, रजाई, शैया दान करते हैं, उन्हें मरने पर यमराज के दर्शन नहीं बल्कि विष्णु भगवान के दर्शन होते हैं। जो मनुष्य अपने जीवन काल में कुआं, तालाब, बगीचा, बावड़ी, धर्मशाला, अस्पताल आदि बनवाते हैं, उन्हें यम के दुख नहीं देखने पड़ते। वह मनुष्य इस लोक में समस्त सुख भोग कर मरने के बाद विष्णु लोक को पाते हैं। मोक्षदा एकादशी का व्रत करने वाले का फल केवल व्रती मनुष्य को ही नहीं मिलता बल्कि उनके पितरों को भी मिलता है। अगर उनके पितर नरक में पड़े हैं तो उनका उद्धार हो जाता है। जो मनुष्य मोक्षदा एकादशी के दिन भगवान विष्णु और भगवान शिव के अलावा कृष्ण और वामन भगवान के रूप की पूजा करते हैं तो उन्हें कुबेर का खजाना मिलता है। मोक्षदा एकादशी के दिन शंख, चक्र, गदाधारी विष्णु भगवान की पूजा धूप, दीप, नैवेद्य से करने से उन्हें जो फल गंगा स्नान करने, पवित्र तीर्थों में जाकर स्नान करने, सूर्य चंद्र ग्रहण पर प्रयाग, केदारनाथ और काशी कुरुक्षेत्र में स्नान करने से मिलता है, वही फल भगवान विष्णु मोक्षदा एकादशी के दिन पूजन करने से ही प्रदान कर देते हैं। जो फल बछड़ा युक्त गाय दान करने से मिलता है, वही फल मोक्षदा एकादशी का व्रत करने से ही मिल जाता है। मोक्षदा एकादशी का व्रत करने से सभी कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। जो मनुष्य मोक्षदा एकादशी का उपवास रखते हैं, रात्रि जागरण में समय बिताते हैं, भजन कीर्तन करते हैं, उस मनुष्य की कभी दुर्गति नहीं होती। एकादशी व्रत में भगवान विष्णु की स्तुति, पूजा, तुलसी मंजरी से पूजा करनी चाहिए। जो मनुष्य मोक्षदा एकादशी के दिन विष्णु भगवान की पूजा तुलसी दल से करता है, वह इस संसार सागर में रहते हुए भी इस प्रकार अलग रहता है जैसे कमल का पुष्प जल से अलग रहता है। विष्णु भगवान की तुलसी दल से पूजा करने का फल एक भार स्वर्ण और चार भार चांदी के दान के फल के बराबर है। श्री विष्णु भगवान रत्न, मोती, मणिक, माणिक्य से इतने प्रसन्न नहीं होते जितना एकादशी के दिन तुलसी दल चढ़ाने से ही प्रसन्न हो जाते हैं। इस एकादशी के दिन जो मनुष्य भगवान विष्णु को तुलसी दल अर्पित करता है, उसके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। एकादशी के दिन तुलसी के दर्शन करने मात्र से ही मनुष्य के सभी पाप धुल जाते हैं। तुलसी के स्पर्श मात्र से मनुष्य पवित्र हो जाता है। जो मनुष्य एकादशी के दिन भगवान विष्णु के सामने दीप जलाते हैं, उनके पितर स्वर्ग लोक में सुधा का पान करते हैं और इंद्र आदि देवताओं से पूजित होते हैं। जो मनुष्य एकादशी के दिन विष्णु भगवान के सामने घी का अखंड दीपक जलाते हैं तो उन्हें मरने के बाद सूर्य लोक में सहस्त्र दीपकों का प्रकाश मिलता है। एकादशी व्रत करने से ब्रह्म हत्या, ब्राह्मण हत्या, जीव हत्या जैसे पाप भी धुल जाते हैं और वह इस लोक में सुख पाकर मरने पर स्वर्गलोक का अधिकारी होता है। सभी मनुष्यों को कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की एकादशी में भेदभाव नहीं करना चाहिए। भगवान विष्णु को दोनों एकादशी प्रिय है। जो मनुष्य एकादशी के दिन भगवान विष्णु को भोग के साथ तुलसी पत्र अर्पित करता है, उसे इंद्रलोक में अक्षय सुख मिलता है। एकादशी के दिन जो मनुष्य तुलसी चरणामृत का पान करते हैं, तुलसी चरणामृत को सिर पर धारण करते हैं, वे इस संसार में पुनः गर्भगृह में नहीं आते। वे आवागमन के चक्र से मुक्त हो जाते हैं। जो मनुष्य एकादशी के दिन विष्णु मंदिरों में 108 परिक्रमा करते हैं, 108 बार गायत्री मंत्रों का जाप करते हैं, वे कभी पापों में लिप्त नहीं रहते। जो मनुष्य एकादशी का व्रत करते हैं वे अमर अजर संतान प्राप्त करते हैं। वे गुणवान कीर्तिवान होकर सुख भोगते हैं। एकादशी का व्रत करने के बाद द्वादशी पर ब्राह्मण को भोजन करा के जो दक्षिणा देते हैं और मंदिरों में सीधा भिजवाते हैं, गरीबों को अन्न वस्त्र रुपया दान करते हैं, वे अगले जन्म में चक्रवर्ती आयुवान दीर्घायु पुत्रों का सुख भोग कर राजा बनते हैं। उनकी आयु और लक्ष्मी बढ़ती है। एकादशी का व्रत सभी सिद्धियों को देने वाला है, सभी उपद्रवों को नाश करने वाला है। यह व्रत सभी लोकों में प्रसिद्धि दिलवाता है। एकादशी व्रत में ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करने से अंदरूनी ताकत मिलती है। निर्जला एकादशी व्रत करने से करोड़ फल स्वर्ण दान करने से भी अधिक फल मिलता है। अगर निर्जला व्रत के साथ यज्ञ हवन दान किया जाए, रात्रि जागरण किया जाए तो उसे विष्णु पद प्राप्त हो जाता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। जो मनुष्य एकादशी के दिन अन्न खाते हैं वे चांडाल की योनि में पैदा होते हैं। निर्जला एकादशी के कुछ नियम हैं। सबसे पहले विष्णु भगवान की पूजा, मौन धारण करना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, झूठ चोरी पर निंदा से बचना, ब्राह्मणों गरीबों को अन्न वस्त्र मिठाई दान में देना, जमीन पर शयन करना, रात्रि जागरण करना, पूरा दिन निर्जला रहना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, ये सभी नियम बताए गए हैं। एकादशी के महात्म्य को प्रेम और श्रद्धा भाव से सुनना, जो ऐसा करता है उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है। एकादशी व्रत से ब्रह्म हत्या, भूत योनि, दूसरे की निंदा, स्त्री भोग, असत्य भाषण, झूठा वेद पढ़ना, झूठा शास्त्र बनाना, जो ऐसे पाप करते हैं वे भी एकादशी का व्रत करने से नष्ट हो जाते हैं। जो फल पुष्कर में स्नान करने, कार्तिक माघ पुरुषोत्तम मास में स्नान करने, गंगा जी में पितरों के निमित्त पिंडदान करने, सिंह राशि वालों का बृहस्पति के दिन गोमती में स्नान करने से, कुंभ में, केदारनाथ में, प्रयाग में दर्शन करने, स्नान करने से, बद्री का आश्रम में जाकर स्नान करने, सूर्य व चंद्र ग्रहण में कुरुक्षेत्र प्रयाग में जाकर स्नान करने से मिलता है, वही फल एकादशी का व्रत करने मात्र से ही मिल जाता है। अभागन स्त्री अगर एकादशी का व्रत करे तो उसे भी अगले जन्म में सौभाग्यवती का आशीर्वाद मिलता है। शास्त्रों में कहा गया है कि हाथी का दान घोड़े के दान से, घोड़े के दान से भूमि का दान श्रेष्ठ है और उनसे भी उत्तम तिल का दान है। तिल से ज़्यादा स्वर्ण का दान उत्तम है और स्वर्ण के दान से भी श्रेष्ठ अन्न का दान श्रेष्ठ है, क्योंकि अन्न दान सबसे बड़ा दान है, क्योंकि अन्न से देवता, मनुष्य, पितर सभी को तृप्ति मिलती है। शास्त्रों में अन्न दान कन्यादान के बराबर बताया गया है। एकादशी के दस नियम हैं। कांसे के बर्तन में भोजन न करना, मांस, मदिरा, मसूर की दाल, चने की दाल, कांदा, लहसुन, शाक, मधु, शहद, दूसरे का अन्न, दूसरी बार भोजन और नमक का त्याग करना और स्त्री भोग नहीं करना चाहिए, जुआ नहीं खेलना चाहिए, रात्रि शयन नहीं करें, पान न खाएं, दूसरे की निंदा चुगली न करें और मौन रहें। एकादशी पर नारायण भगवान के स्वरूप की पूजा करनी चाहिए। जो मनुष्य एकादशी व्रत के दिन मंदिरों में, पवित्र तीर्थों में दीप दान करते हैं, रात्रि जागरण करते हैं, एकादशी के महात्म्य को पढ़ते और सुनते हैं, वे मनुष्य पांच सहस्त्र वर्ष तक विष्णु लोक में आनंद सुख पाते हैं और उसके बाद पुनः मनुष्य योनि में जन्म लेते हैं और चक्रवर्ती राजा बनते हैं और आनंद सुख भोगते हैं। आइए अब हम मोक्षदा एकादशी की व्रत कथा सुनते हैं। एक बार युधिष्ठिर जी भगवान श्री कृष्ण से बोले कि हे महात्मन, आप सबको सुख देने वाले हैं, जगत के आधार हैं, इसलिए मैं आपको नमस्कार करके कहता हूँ और पूछता हूँ कि कृपा कर मेरे इस संदेह को दूर कीजिए। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का क्या नाम है? उस दिन कौन से देवता की पूजा करनी चाहिए और किस विधि से करना चाहिए और एकादशी का उपवास किस तरह से करना चाहिए, कृपा करके आप मुझे विस्तार से बताइए। युधिष्ठिर भगवान श्री कृष्ण से आगे बोले कि हे भगवान, आप मेरे इन प्रश्नों का उत्तर देकर मेरे संदेह को दूर कीजिए। तब भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर से बोले कि हे राजन, आपने अत्यंत उत्तम प्रश्न किया है।
आप ध्यान पूर्वक सुनिए। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम मोक्षदा एकादशी है। इस दिन श्री दामोदर भगवान की पूजा धूप दीप नैवेद्य भक्ति भाव से करनी चाहिए। अब मैं एक पुराणों की कथा कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। इस एकादशी के व्रत के प्रभाव से नरक में गिए हुए पितर, माता पिता, पुत्र को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। आप इस कथा को ध्यान से सुनो। प्राचीन गोकुल नगर में वैशामक नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके राज्य में चारों वेदों के ज्ञाता ब्राह्मण लोग रहते थे। एक रात्रि को उस राजा ने अपने स्वप्न में देखा कि उसके पिता नरक में पड़े हैं और दुख भोग रहे हैं। तभी उसकी नींद खुल गई और उसे महान आश्चर्य हुआ। पूरी रात्रि वह अपने महल में चहलकदमी में ही बिता दिया। प्रातःकाल होते ही वह ब्राह्मणों के सामने गया और उसने अपने स्वप्न वाली बात सभी ब्राह्मणों को कही और कहा कि हे ब्राह्मणों, रात्रि को स्वप्न में मैंने अपने पिता को नरक में पड़े हुए और दुख भोगते हुए देखा। उन्होंने मुझसे कहा कि हे पुत्र, मैं नरक के दुख भोग रहा हूँ, मेरी अभी तक मुक्ति नहीं हुई है। हे पुत्र, तुम मुझे मुक्ति दिलाओ। तब वह राजा ब्राह्मणों से बोला कि हे ब्राह्मणों, अब बताओ मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? इस दुख के कारण मेरा शरीर तप रहा है। आप लोग मुझे किसी प्रकार का तप, दान, व्रत, उपवास बताओ जिससे कि मैं अपने पिता को नरक से मुक्ति दिला सकूं। उस उत्तम पुत्र का जीना व्यर्थ है जो अपने पिता का उद्धार न कर सके। राजा के ऐसे वचनों को सुनकर वे ब्राह्मण बोले कि हे राजन, यहाँ से कुछ दूरी पर एक आश्रम है। उस आश्रम में वर्तमान भूत भविष्य के ज्ञाता पर्वत नाम के एक मुनि रहते हैं। हमें उनके पास चलकर इसके बारे में पूछना चाहिए, वो ही हमें बता सकते हैं। राजा ने ऐसा सुना तो वे अपने कुछ मुनियों और पंडित लोगों को साथ लेकर मुनि के आश्रम में गए। उस समय चारों वेदों के ज्ञाता पर्वत मुनि अपने शिष्यों के साथ बैठे हुए थे। राजा ने जाकर पर्वत मुनि को साष्टांग प्रणाम किया। पर्वत मुनि ने राजा से सांगोपांग कुशल क्षेम पूछी। तब राजा बोले कि हे देवऋषि, आपकी कृपा से मेरे राज्य में सब कुशल मंगल है, परंतु मेरे मन में अशांति है। कृपया करके मेरे मन के संदेह को दूर कीजिए। ऐसा सुनकर पर्वत मुनि ने एक मुहूर्त के लिए अपने नेत्र बंद किए और भूत और भविष्य का विचार करने लगे और बोले कि हे राजन, मैंने योग बल के द्वारा तुम्हारे पिता के समस्त पूर्व जन्म के कुकर्मों का ज्ञान प्राप्त कर लिया है। पूर्व जन्म में कामातुर होकर सोत के कहने पर एक स्त्री को ऋतुदान मांगने पर भी तुम्हारे पिता ने ऋतुदान नहीं दिया। उसी पाप कर्म के फल से तुम्हारे पिता को नरक भोगना पड़ रहा है।
तब राजा ने कहा कि हे मुनिवर, मेरे पिताजी के उद्धार हेतु आप कोई उपाय बताइए। तब पर्वत मुनि बोले कि हे राजन, मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी आएगी जिसका नाम मोक्षदा एकादशी है। उस एकादशी को आप उपवास करें और उस उपवास के पुण्य फल को संकल्प भरकर अपने पिता के लिए छोड़ दें। उस एकादशी के पुण्य प्रभाव से ही तुम्हारे पिता को नरक से मुक्ति मिलेगी। तब राजा ने पर्वत मुनि से मोक्षदा एकादशी के व्रत की पूरी विधि जानी और पर्वत मुनि को प्रणाम करके पुनः वे अपने राज्य में अपने महल में आए। उसके बाद मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की जब मोक्षदा एकादशी आई तो राजा ने अपने कुटुंब सहित और मंत्रियों सहित मोक्षदा एकादशी का उपवास किया। दूसरे दिन राजा ने अपनी एकादशी के पुण्य का फल संकल्प भर कर अपने पिता के लिए छोड़ दिया। उस पुण्य के प्रभाव से राजा के पिता को नरक से मुक्ति मिल गई और जब वे स्वर्ग जाने लगे तो वे अपने पुत्र से बोले कि हे पुत्र, तेरा कल्याण हो, तूने मुझे नरक से मुक्ति दिलाई, तेरा वंश हमेशा फलेगा फूलेगा और तू खूब तरक्की उन्नति करेगा। ऐसा कहकर उसके पिता नरक से स्वर्ग में चले गए। मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की मोक्षदा एकादशी का जो व्रत करते हैं उनके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं और अंत में स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। इस व्रत से बढ़कर मोक्ष देने वाला और कोई भी व्रत नहीं है। इस महात्म्य को कहने वाला, सुनने वाले को वाजपेयी यज्ञ का फल मिलता है। यह कथा पिता के प्रति भक्ति और दूसरों के प्रति पुण्य अर्पित करने की अनुपम गाथा है। इस एकादशी का व्रत केवल व्रत करने वाले प्राणी को ही नहीं बल्कि उसके पितरों को भी मुक्ति प्रदान कर देता है। अपने सगे सहोदर मित्र बंधु को भी वह व्रत का फल अर्पित करे तो वह भी पापों से मुक्त हो सकता है। जो साधक माता पिता में ईश्वर को देखते हैं, भगवान विष्णु की उनके ऊपर असीम अनुकंपा होती है और वे इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद स्वर्ग को पाते हैं। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे राम तेरे भंडार में भरे। इस कथा को सुनने का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। इस तरह आज मैंने आपको मोक्षदा एकादशी का महात्म्य और एक पौराणिक कथा सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।